हेलो बच्चो नमस्ते कैसो आप सभी बहुत अच्छे होंगी और I hope आप सबकी पढ़ाई भी बहुत अच्छी चल रहे होगी तो बहुत बहुत स्वागत है आपके इस क्लास में तो देखे बच्चो आज हम यहाँ पर पढ़ने वाले आप सभी को पता है क्योंकि हमारा फास्ट लेक्चर हो चुका है इस चेप्टर का अर्ध नारिश्वर और लिखा गया है रामधारी सी दिनकर जी के द्वारा और आज इसका सेकिन लेक्चर है क्योंकि फर्स लेक्चर मे हमने रामदारी सिंदिनकर जी का जीवन परीचे पढ़ लिया है उनका एक महाज जीवन परीचे जिनको एक राष्ट कभी भी कह सकते है प्रकतिवधी काविधरा के कभी थे वो साहितिकार थे पद्द से ज्यादा उन्होंने गद्द लिखा था और गद्द उनका ज्यादा निखर कराया था तो ऐसी निखरे हुए गद्द को हम यहाँ पढ़ने वाले है लेक्चे नमबर टू के रूप में अर्द नारिश्वर यानि कि नारी और नर के बीच का जो फर्क था यह अर्द नारिश्वर है या कि एक मनुष्य के अंदर नर और नारी दोनों का समाविश होता है वो क्या बताना चाते है इस बात को समझने के लिए जानने के लिए हमें यह चैप्टर पढ़ना होगा कि अर्द नारिश्वर क्या है कम से कम तो जिनके पास भी दिखन भाग दो है उन वो अभी पढ़ रहे होंगे या पढ़ चुके होंगे या जान गए होंगे कि अर्द नारिश्वर चेप्टर में रामधारी से दिनकर्ची क्या बताना चाहते हैं चलो शुरू करते हैं हमारी क्लास जिसका नाम है अर्द नारिश्वर चेप्टर काफी बड़ा है इसलिए हम पूरा चेप्टर नहीं लेंगे आज केवल और केवल आधा चेप्टर पढ़ने वाले है अर्द नारिश्वर शंकर और पारवती का कल्पित रूप है जब भी हम अर्द नारिश्वर के बारे में बात करते हैं कि अर्द नारिश्वर तो हमें कोई और रूप नहीं दिखाई देता है ऐसा रूप दिखाई देता है कि आदे तो शिव जी है और आदे पारवती जी है बस ऐसे ही रूप की हमारे मन में जो कल्पना है या हमने कहीं पर देखा है आपने तस्वीरे भी कहीं देखी होगी कही बार मूर्तियां भी देखी होगी जो अर्द नारिश्वर की है और जिसमें आदे शीव थे और आदे पारवती थी ऐसा रूप आपने देखा होगा और ऐसा ही रूप आप देखते होंगे और आपकी मन में, आपकी कल्पना में भी यही रूप होगा कि अर्द नारिश्वर केवल और केवल शीव पारवती कोई कहता है और कहीं अर्द नारिश्वन नहीं है लेकिन रामदारीशी दिनकर जी क्या बताना चाह रहे है कि जिसका आधा अंग पुरुष का और आधा अंग नारी का होता है एक ही मूर्ती के दो आखें, एक रस्मई और दूसरी विक्राल एक ही मूर्ती के दो भुजाए, एक त्रिशुल उठाए, दूसरी की पहुची हुई चूडिया, पहनी हुई चूडिया और अंगुलिया, अलतक्त का मतलब क्या होता है, आलता आलता जो होता है, काफी लोग जानते होंगे, बिहार के लोग तो काफी जानते होंगे क्योंकि आलता क्या होता है एक लाल रंग का सिंदूर जैसा होता है जो हाथ और पैरों पे महंदी की अनुसार लगा, महंदी के रूप पे लगाए जाता है से लाल, एवं एक ही मूर्ती के दो पाउं, एक जरीदार साड़ी से आवरत आवरत का मतलब होता है धका हुआ और दूसरा बांग बर से धका हुआ बांग बर क्या होता है शेर की खाल शेर की खाल से देखिए कितना विचित्र रूप बताया गया है अर्धिनारिश्वर का जो रूप होता है कितना विचित्र होता है कि जो शीव और पारवती का कल्पित रूप हमारे अंदर आता है हमारे जहन में आता है हमारे दिमाग में मनमुद्धी में आता है मनमस्तिक्ष में एक यही रूप आए है कि क्या है कि अर्धनारिश्वर कौन है भाई शीव और आदे शीव और आदे पारवती होते हैं कि आद की यहाँ पर रूप रेखा बताई है कि कैसे दिखाई देते हैं उनका चित्र कैसा है वह हमें किस रूप में दर्शन देते हैं तो क्या बताया है कि जिसका आधा अंग पुरिशका और आधा अंग नारी का जिसका आधा भाग तो यहाँ पर यह भाग हो गया पुरुश का और यह हो गया नारी का जिसका आधा अंग पुरुश का और आधा नारी का एक ही मूर्ती अब यह मूर्ती है मान लीजे हम हमारे जहन में मूर्ती भी लाते है तो एक ही मूर्ति के आदा भाग तो नारी का है और आदा भाग पुरुष का है अब एक मूर्ति के दो आखे होती हैं उसमें से एक आख विक्राल यानिकि डरावनी सी और बहुती ज़दा भैबित लगती है और एक आँख बिल्कुल कोमल आंगी लगती है, सुन्दर लगती है, काजल से सुन्दर बनाय हुआ लगता है, काजल लगाय हुआ लगता है, क्यों लगता है, क्योंकि एक आँख किस की है, पुरुष की है, नारी की, समझ रहे हो, आप क्या कह रहे हैं आपर, एक रस मही, रस हाथ दिखाई देते हैं हमें देखिए दो हाथ दिखाई देते हैं ये नाक भी दो तरीकी हो जाती है एक में नाक का लॉंग लगाऊ आता है एक में कुछ नहीं लगाऊ आता है वो शाम बन की होती है क्योंकि जो प्रभु है इश्वर है वो कैसे शाम बन की और एक जो बन है एक रंग है वो कैसा लगता है गौर वन है यानि कि जो नारी का वन है नारी का जो रंग है वो गोरा होता है और पुरुष का जो रंग होते वो शाम होता है तो ऐसे ही दोनों आख दिखाई देती है एक पुरुष की और एक नारी की जिसमें एक रस्वही है और एक विक्राल दो बुजाई दिखाई देती है एक में त्रिशुल धारन कर रखा है और दूसरी में चूड़ी पेनिया हुई है और अंगुलियां अलतक्त से लाल है और उस जो चूड़ी पेनी हुई जो हात है उस हातों की जो उंगलियां है वो आलते से लगी हुई आलता लगाया हुआ है और उससे लाल हो रखी है एवं एक ही मूर्ती के दो पाउं है ठीके एक जरीदार साडी से आवरत है एक तो दो पाउं है उसमें एक तो जरीदार साडी जरी लगी हुई साडी जरी से वर्क के हुई साडी से ढकी हुई है और दूसरा बागंबर से ढकी हुई है यानि कि शेर क कि खाल कले फैना हुआ है दोगज दिखाई एक सागी वाला है और अगत की खाल का वसदर पहना हुआ है दूसरा रोप देखी और क्या है और भी रूप के अंदर और भी बन पला है एक हात में ढबुर दो हाहट दिखाई संजीवनी की धारा संजीवनी के मतलब जीवन जीने की जीवन जीने की अभिलाशा जीने की अभिलाशा तो शिवजी के आखों में क्या था भई घरल और मापार्वती की आखों में क्या था भई जीवन जीने की अभिलाशा जटाजुट में लहर पुन्या पुन्य की जटाजुट क्या है जटाजुट शिवजी के जटा का रूप है उसमें लहर पुन्य की शीतलता सुखकारी बाल चंद्र दीपित त्रिपुंड पर बलिहारी बलिहारी और इस जटाजुट के उपर बाल चंद्रमा चंद्रमा का छो कलपना शिव और शक्ति के बीच पून समन्वे दिखाने का को निकाली गई होगी कि वो क्या बता रहे हैं लेखक यहां पर रामधारी सिदिनकरजी बोल रहा है कि इस पश्ट रूप से यह जो कलपना है कि आदे शिव थे आदे पारवती थे आदे नर का रूप था आदा ना आदा नारी का सोबा होता है आदा पुरुष का रूप होता है आदा नारी का रूप होता है समन्वे की बात बताई गई है किन्तों इसकी सारी व्यापत्या महीं तक नहीं रुखती कि सारी की सारी चीजे है सारी की सारी बाते है किवल यहीं तक नहीं रुखती है कि यहां श और नर नर्य फूरी तरह से समान होते है अवं उन में से एक के गुण दूसरे के दोश नहीं हो सकते अर्थात नरो में नारियों के गुण आ جाए तो इससे उनको रीधरी हो जाती आद अब देखी नर्च के पूरो सब्सक्राइब योग बात है थोड़ी सी गहरी बात है और वह गहरी बात क्या है कि हम कहेंगे कि पुरुष के अंदर इस्तरी के गुण आ जाते है तो वह इस्तरी जैसा हो जाता है ऐसी बात नहीं है पुरुष के अंदर केवल और केवल पुरुषत्व विद्धमान होगा ना बचो तो उसक पुरूष प्रेम करता है तो वो इस तरी गुन या अपना प्रचंद रूप दिखाती तो नरका रूप है तभी ये समाज चल पायेगा अन्य था पुरूश अपने पौरुश दिखाता रहेगा और नारी जो अपनी कोमल सुभाव के साथ जीवन जीती रहेगी तो दोनों में समन्वे नहीं बनेगा तालमेल नहीं और ये पुरूश है, अब इस तरह के अंदर सारे कोमल गुन होते हैं और पुरूश के अंदर सारे कठोर गुन होते हैं कठोर यानि क्या होता है वो कभी भी दया नहीं करेगा उसको कभी भी या प्रेम पुर्वक बात नहीं करेगा या फिर जो भी है उसके अंदर जो नम्र सब नम्रता नहीं आएगी उसके अंदर शहन शिलता नहीं आएगी तो शहन शिलता नम्रता कोमलता ये दया ये सारे किसक अपन कर रहा है उसके अंदर जीवन का वास्तविक सुख नहीं मिल पाएगा अगर वो इस तरी के गुणों को अपना लेता है जैसे वो दया भावना दिखा देता है सैन शीलता दिखाता है समन वे शीलता दिखाता है कोमल मतलब कोमल भाव दिखाता है तो वहां इस तरी के ग गुनों को धारन कर लेती है प्रचन बंजाती है बलचली बन जाती है विलोध करने के लिए या दुष्मेंदों का सामना करने के लिए खड़ी हो जाती है तो पुरूश और इस्त्री यानि कि नर और नारी दोनों एक दूसरे के गुणों को लेकर अगर जीवन यापन करते है तो वे संपून होते है पुरूश के अंदर इस्त्री के गुण और इस्त्री के गुण और इस्त्री के अंदर पुरूश के गुण अगर आते है तो उन्हें संपून व् अबला नारी की तरह जीवन यापन कर रही है तो दोनों में बराबर ही का है कहीं दिखाई नहीं दे रही है वास्तिफिक तोर पर रामदारी सितिन कर जिक्या बताना चाहरे आप समझ रहे है कि अरद नारिश्वर का जो सुरू इश्वर ने बताया है इश्वर प्रद्यत है तो अज जो मनुष्य है साधरन मनुष्य उसे भूल चुका है कि नर नारी का समावेश ही संपूर्ण जीवन होता है या सार्थक जीवन होता है लेकिन यहां तो मनुष्य भूल चुका है कि नर नारी का जो अस्तित्व है इश्वर प्रद्यत है और अमुसी को भूल रहे है संसार में सरवतर पुरुश ही पुरुश और स्थ्री इस्तृ नारी समझती है कि पुरुष के गुण सीखने से उसके नारित्वों में बट्टा लगेगा कोई न कोई दाग लग जाएगा हम कैसे युद्द भुमी में जा सकते हैं हम कैसे किसी से लड़ सकते हैं हम कैसे किसी पर विरोध कर सकते हैं किसी का या हम कैसे प्रचन्ड बन सकते हैं नारी सोचती है कि हम पुरुष के गुन अपना लेंगे तो हम हमारा जो अस्थित्व वो सही नहीं रहेगा इसी प्रकार पुरुष भी इस्त्रियोचित गुनों को अपना कर समाज में इस्त्रेन कहलाने से गबराता है अब पुरूश भी डरता है कि मैं इस तरी वाले जो गुन ले लूँगा तो लोग मुझे ताना मारेंगे, मुझे व्यंग कसेंगे कि ये तो औरतों की तरह वेवार कर रहा है अरे औरतों की तरह क्या वेवार कर रहे है कभी कभी समन्वे शीलता बहुत जरूरी होती है हम एक जाती हमारे देश में कितनी बहुत सारी जाती आई थी अगर हम हिंदूई बने रहते और उन जातियों का तिरसकार करते रहते तो हमारा भारत देश आज विवित्ता में एकता को लिए जो विशेष्टा है उस विशेष्टा को धारन कर पाता उस विशेष्टा को ले पाता नहीं ले पाता इसे तरह से पुरुष भी अगर इस्त्रियों को गुणों के साथ में जीवन यापन करता है तो वो कोई स्त्री नहीं बन जाता है वस संपून बन जाएगा अभी अगर वो पुरुषित्व के साथ जी रहा है तो वो अदूरा है इसी तरह से नारी नारित्व के साथ जी रही है तो वो अदूरी है दोनों का समावेश ही दोनों की गुणों का समावेश ही उने संपून बनाता है इस्तरी और पुरुष के गुणों के बीच एक प्रकार का विभाजन हो गया है तथा विभाजन की रेखा को लांगने में नर और नारी दोनों को भै लगता है डर लगता है कि हम कहां पुरूष की लाइन में खड़े होंगे और वो कहरे हम कहां इस तरियों की लाइन में खड़े होंगे पर लाइन में नहीं खड़ा होना है समन्वेशीलता या समन्वेशीलता का मतलब पता एडजस्टमेंड adjustment का मतलब होता है आप कितना उनको गुरन कर रहे और वो कितना आपको गुरन कर रहे किन्तु ऐसा लगता है कि गुडों का बटवारा करते समय पुरूश ने नारी से उसकी राय नहीं कुछी अपने मन से उसने चाहा चाहा नारी को बिठा दिया स्वयम तो वह वरक्ष बन बैठा और नारी को उसने लता बना दिया स्वयम तो वह वरत बन गया और नारी को उसने कली मान लिया तब से धूप पुरूश और चांदिनी नारी रही है गरिश मनर और वर्षा मादा रही है विचार पती और भावना पतनी रही है जहां भी कर्म का कोई शेत है अधिकार की कोई भुमी है और सत्ता का कोई सीधा उत्स है तो उस पर कपजा नारी का नहीं नर का माना जाता है बिल्कुल ये जो अंदिम पंक्ती है उस पर कपजा नारी का नहीं नर का माना जाता है बहुत ही बड़ी पंक्ती है, इसका भाव बहुत बड़ा है क्या बोल रहा है यहाँ पर देखिए, बापस से देख लेते कि पुरुष ने कभी इस तरी की राय नहीं पुछी कि बई तुम्हें क्या चाहिए तुम्हें कहा बैटना है, बैटना मतलब सिनहासन पर बैटनी की बात नहीं है कि तुम्हारा समाज में क्या स्थान होना चाहिए, उससे पूछा नहीं है पुरुष ने जो कहा वो नारी ने किया लेकिन नारी ने कभी नहीं कहा कि पुरुष को ऐसा करना चाहिए पुरुष ने अपने फैसले खुद ने लिये नहीं लिये, कही न कहीं समाज में ऐसा हुआ था, ये मद्ययूग की बात है जब नारियों का तिरसकार हुआ करता था, प्रगतिवादी काल की बात है जो छायवादोतर उतर रहा था, छायवादोतर के उतरनी के समय मद्ययूग चला था और मध्य यूग में क्या हुआ था नारियों का बहुत ज्यादा अभेलना की जाती थी उनका तिरस्कार किया जाता था उस समय के लिए ये अर्द नारिश्वर जो नीबंदे वो लिखा गया था समय तो वो व्रक्ष बन बैठा और नारि को लता बना दिया लता यानि कि बेल बना दिया जो व्रक्ष के चारो और लिपटते हुए लिपटते हुए चलेगी व्रक्ष के सहारे ही वो उपर उट सकेगी अन्यता वो उपर नहीं उट सकेगी यानि कि नारि को पूरी तरह से क्य तो बड़ा सा गोला बन गया और नाली को कह दिया वह तुम छोटी सी कली हो तुम कहीं इदर उदर गे जाओगी तुम मेरे सारे ही आगे बढ़ सकती हो तब से धूप पुरूश और चांदनी नारी रही है कि पुरूश क्या है धूप है और धूप में जो छोटी-छोटी से अगर चांदनी दे रहा है थोड़ा सा सुक दे रहा है तो वो क्या है नारी है ग्रिश्म नर है नर क्या है गर्मी है उसके अंदर कुरोध है और वर्षा मादा रही है यानि कि ठंडक दे रही है वो मादा इस्तरी है विचार पती और भावना पतनी रही है जहां भी कर्म का कोई शेतर आता है अधिकार की कोई भुमी है तो सत्ता का कोई सीधा उत्साता है तो उस पर कबजा नारी का नहीं पुरूश का होता है कि जब अधिकार की बात आती है या प्रसिद्धी की बात आती है समाज में कोई स्थान प्राप्त करना है तो माँ पुरूश प्राप्त करेगा नारी नहीं प्राप्त करेगी यही बटवारा जो किया गया है उस बटवारे की फिरोध में रामधारी सिंदिनकरजी अर्द नारिश्वर के मार्दम से समाज को बताना चारे है क्या बताना चारे है? कि नर और नारी अलग नहीं है नर को मनारी के गुणों के साथ आगे बढ़ना चीए नर के यतोचित गुणों को ग्रहन करना चीए तभी जीवन सही चल सकता है किसी को बेबस अबला बना कर और फिर आप उपर उठ रहो तो वो आपका संपूर्ण जीवन नहीं है नर है विदाता का मुख्य तंतुवाय जो वस्त्र वुन कर तयार करता है नर है कुदाल चलाने वाला बलशाली किसान जो मिट्टी ताड कर अन उप जाता है नरी का काम दोनों को अचोरना पचोरना है अब नर क्या कहा रहा है विदाता का तंतुवाय जो वस्त्र वुन कर तयार कपड़े बना रहा है नर और नारी उस पर छीटे डाल रही है कलर लगा रही है सिर्फ छीटे डाल कर उसको सजा रही है बनाने का काम उसने नहीं किया है यानि कि संसार में उसको परिवार कैसे चलाना है परिवार में या समाज में उसका क्या अस्तित्व होना चाहिए ये सारी चीजे नर और नारी दोनों के समायोजन से या उनके दोनों के विचार से होना चाहिए ना कि ऐसा होना चाहिए कि नर स्वेच्छा से जो भी फैसले ले रहा उसको नारी के ओपर अधिरोपित कर रहा है कि तुम्हें ये मानने ही है, मैंने जो बोल दिया है, मैंने जो कर लिया है, मैंने जो सोचा है या मैंने जो योजना बनाई है, वह योजना सही है और तुम्हें वह माननी है, अधिर ओपित या थोपने वाली बात नहीं होनी चाहिए नर है कुदाल चलाने वाला बलचाली किसान अगर किसान भी है तो वो कुदाली चला रहा चला रहा और मिट्टी ताड़ कर उसमें अन्न उप जाता है अन्न उगाता है तो नारी का काम दोनों को क्या करना है? अचोरना पचोरना यानि कि अन्न को सही करना है या फटकारना है ऐसे करना है अचोरना पचोरना है नर है नदियां का वेगमे प्रभा नारी उसमें लहर बनकर उठती गिरती रहती है अब पानी क्या है नदियों का जो पानी है पानी क्या है पुलिंग है और पानी पुलिंग है लेकिन पानी की जो लहरे बन रही है वो क्या है नारी तो कहीं न कहीं हर तत्व में प्रकरती के भी हर तत्व में नर नारी का समाविश आपको दिखता है तो हम हमारे जीवन में क्यों अके लिए अके लिए से जीवन जी रहें? सिनहासन तो वस्तुत राजा के लिए होता है रानी उसके वामांग की शोबा मात्र होती है सिनहासन पर कुन बैठता है? नर नाले तो केवल उसके वामांग याने के दक्षिन बाग में विराजित होती है केवल छोबा पाती है उसका कोई अस्तित्व नहीं होता है जैसे यहाँ पर हम प्राचिन रानियों की भी बात करते तो वो केवल और केवल क्या अपने राजा के पास बैठने बैठ भरके और दर्बार की शोबा बढ़ाती थी वहाँ दर्बार में कोई फैसले होते थे कोई निन्ने होते थे उसमें उसका कोई रोल नहीं होता था सत्य है राजा की गृवा, गृवा का मतलब क्या होता है गर्दन और विशाल वक्षोदे देश, रानी उन पर मंदार हार बन कर जूलने के लिए उसकी जो गर्दन है या उसका जो वक्षिस्तल है कौन पुरुश का उसके उपर जो माला की तरह ऐसे ऐसे जूलती रहती है वो कौन है नारी मतलब उसको अंदर रदे में स्थापित नहीं किया है किबल माला बना कर उसको पहना है तो नारी का अस्तित्व बताए जराए कि नारी का अस्तित्व क्या है राजब काया, काया का मतलब होता है शरीर और नारी छाया के प्रतिक है सत्य का साका रूप तो राज़ा ही होता है राणी है कलपना की रंगें जाली और सपनों की मीठी मुस्कान जो जीवन में उतरी तो वावा और नहीं उतरी तो वावा कहावत चल पड़ी यानि कि जीवन में अगर कुछ किया है तो भी वावा हो रही है नहीं किया तो भी वावा हो रही है तो ऐसा नहीं होना चाहिए नर और नारी पुरूश और इस तरी दोनों को साथ लेकर चलना चाहिए पुरूष एनेचे दिव से जौला तप्त रोधर दाहा कामीनी एनेचे वयामीनी शांती समिना वालिवा तो क्या बता रहे हैं कि दीवस की जौला और तप्त दूब ये पुरूष की लाई हुई चीजे है के दीवस की जौला दिन की जौला है उजाला और तपती धूप ये पुरूश की लाई होई चीजे है और कामिनी तो अपने साथ यामिनी की शांती लाती है यामिनी मतलब क्या होता है रात रात में कैसी शांती होती है बस ऐसी शांती लाती है कि जो आज आप जौला देख रहे हो दिन का उजाला देख रहे हो या तपती धूब देख रहे हो वो पुरुष की लाई हुई चीज़े बता रहे हैं और रात की जो शांती है वो केवल और कामीनी किसे कहा गया है इस्तरी को नारी को कामीनी तो अपने साथ यामीनी की शांती है निकी रातरी की शांती लेकर आई है किंदु कभी की ये कल्पना जूटी है यदि आधी मानव और आधी मानवी आज मौजूद होते तो ऐसी कल्पना से सबसे अधिक आश्चर उने ही होता आधी मानव और आधी मानवी यानि कि जो आधी काल में मानव इस्तरी और पुरुष थे उन्होंने अगर ऐसा सोचा होता तो क्या कुछ कर पाते वे? अपने जीवन में कुछ सोच पाते उनका खुद का निन्ने था कि उन्हें कैसा जीवन जीना है वे तो आदी मानव थे, गुमक्कर जीवन जी रहे थे, आदी वास्यों की तेरे जानवरों की तरफ पशुवत जीवन जी रहे थे और उस समय मान, इस्तरी और पुरुष दोनों समान रूप से जीवन जी रहे थे और वे कदाचित कहते भी कि आपस में धूप और चान्नी का वतवरा हमने नहीं किया था, हम तो साथ साथ जन में थे तथा धूप और चान्नी में वर्शा और आतप में साथ ही गुमते भी थे यानि कि साथ साथ जन में थे जदू, पोज, चान्नियों साथ साथ गुमते थे ऐसा नहीं कि जो आधी मानवी थी उसको घर में बिठाक और आधी मानव कमाने के लिए जाता था अगर कोई जानवर हम पर तूट पड़ता है, तो हम एक साथ उसका सामना भी करते थे, हम अलग अलग नहीं थे आधी मानव और आधी मानवी के लिए बता रहे है उन दिनों नर बलिष्ट और नारी इतनी दुर्बल नहीं थी, ना आहर के लिए ही एक दूसरे पर अवलंबित थी अवलंबित का मतलब था निर्भर, नहीं रहना पड़ता था नारी की परादिन था, तब आरम हुई जब मानव जाती ने करशी का आविशकर किया जिसके चलते, नारी घर में और पुरूष बाहर रहने लगा अब नारी और नर दोनों के बीच में एक कमीटमेंट हुआ या दोनों के बीच में एक समीदा कुई उनों ने सोचा कि जब क्रशी का विकास हुआ और खेती करने लगे और पशुपालन हुआ, खेती, पशुपालन और परिवार जब बढ़ा, तो उसके बाद उन दोनों को लगा कि ऐसा करना चाहिए कि तुम बाहर कमाने जाओ, मैं घर पर करती हूँ काम, क्योंकि काम बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, जब हम ग्रस्ती बसाते हैं, क्रशी का क्रशी विवसाई शुरू हो जाता है, पशुपालन शुरू हो गया था, तो घर में काम बहुत सारे थे, और ऐसे काम भी थे, कि बाहर से भी बहुत सारी जरूरती थी, तो क्या हुआ काम का बटवारा कर दिया गया, पुरूश ने कहा कि नारी को, या नारी ने खुद ने क तब आरम होई जब मानव जाती ने क्रशी का आविश्कार किया और जिसके चलते नारी घर में और पूरुष बाहर रहने लगा यहां से जिन्दगी दो टुकडों में बट गई घर का जीवन सीमित और बाहर का जीवन निसीमित हो गया एवन छोटी जिन्दगी बड़ी जिन्दगी के अधिक अधिक अधिन होती चली गई नारी की पराधिनता का यहां स्शंशिप्त इतिहास है कि कैसे नारी घर की वो क्या बोलते है मतब घर की घर में ही रह गई? यह सिप और सिप आधिमानव के क्रशिव विकास के तरब जाता है नर और मादा पशुऊं में भी थे, पक्षियों में बी, किन्तु पशू और पक्षियों ने अपनी मादाओ पर आर्थिक परविश्ता नहीं डाली क्या जानवरों में कोई ऐसा कहता है कोई शेर शेरनी है तो शेरनी के लिए क्या शेर कोई शिकार करके लेकर आता है लाता है क्या? नहीं लाता है ऐसे पशु पक्षियों में क्या एक पक्षी अपनी पत्नी के लिए दाना पानी लेकर आएगा क्या? नहीं लेकर आता है वो कहता है तुम खुद जाओ और खुद भई यहां तक कि अपने बच्चों का बढ़न पोशन भी वो पक्षी जो मादा पक्षी वो करेगी पुरुष पक्षी तो अपना पेट भरता और चुट्टी हो गया ठीक है आप यह देखते हो ना कभी समाज में अपर देखते होंगे की जो गाय है वो भी अपने बच्चों का पालन पोशन करती है बैला कर नहीं करता है जो मादा पुरुष मादा पर पशु है वहाय करती है तो में आपको तो यह बटवारा जिब पशु पक्षी और जानवरों में नहीं हुआ तो हम में कैसे हो गया लेकिन मनुश्य की मादा पर यह परादिंता आप से आप लद गई अपने आप ही डाली जा चुकी है और इस परादिंता ने नर नारे से वह महास्ड्राष्टी भी छीन ली जिससे नर पक्षी अपनी मादा को या मादा अपने नर की देखती थी क्रश्य का विकास सबविता का पहला सोपान था सोपान का मतलब क्या था पड़ाव या सीडी बोल सकते है उसको सीडी सोपान का मतलब क्या होता है सीडी पहली सीडी थी क्रशी के विकास के बाद में ही जो मनुश्य है वो आगे बढ़ने की प्रेना लेता गया किन्तो यहाँ इस पर भी सोची इस पहली भी सोची पर सब्वेता ने मनुश्य से भारी किमत वसूल कर ली आज प्रतिक परूश अपनी पत्नी को फूलो सा आनंद में भार समस्ता है और प्रतिक पत्नी अपने पती को बहुत उसी द्रश्टी से देखती है जिस द्रश्टी से लता अपने व्रक्ष को देखती है लता केसे देखती है पेड़ को कि इसके सारे ही में चढ़ सकती हूँ और इसे सुरक्षित रखना है इसे सब कुछ मानना है, यही है सब कुछ तो आज जो इस्तरियां है वो अपने पुरुष को याई अपने पती को यही मानती है कि इनके सारे ही मैं हूँ अगर ये नहीं है तो मेरा अस्तित्व नहीं है ये मुझे जितना उपर चड़ाएंगे मैं ही उतना उपर चड़ूंगी तो ऐसा नहीं था ये प्रगतिवादी काल की बात है आज नहीं है आज इस तरीयां अपने पैरों पे खड़ी है बरतमान काल की बात बता रही हूँ और वे आत्म निर्बर है ठीक है इस परादिंता के कारण नारी अपने अस्तित्व की अधिकारी नहीं रही उसके सुख और दुख प्रतिष्टा और अप्रतिष्टा यहां तक की जीवन और मरन पुरूष की मर्जी पर टिकने लगे उसका सारा मुले इस बात पर जा ठेरा कि पुरूषों को उसकी कोई आवशक्ता है या नहीं इसी से नारी की पद मर्यादा प्रवती मार्ग की प्रचार से उठती और निवरती मार्ग की प्रचार से गिरती रही जो प्रवर्ती मार्गी हुए उन्होंने नारी को गले से लगाया प्रवर्ती मार्गी का मतलब होता है जो सही मार्ग पर जा रहे थे और जो सही मार्ग पर नहीं थे यानि कि वो किवल और किवल अपना स्वेहम के बारे में सोचते से स्वार्थी थे या अपने बल के बारे में सोचते थे वे निवरती मार्गी थे तो प्रवरती मार्गी उन्होंने नारी को गले से लगाया क्योंकि जीवन से वे आनंद चाते थे नारी आनंद की खान थी किन्तो जो निवरती मार्गी निकले उन्होंने जीवन के साथ नारी को भी अलग ढखेल दिया क्योंकि नारी उनके किसी काम की चीज नहीं थी अब निवरती मार की उन्हें कहेंगे जो नारी के अवेलना करते थे नारी के अवेलना का मतलब यह नहीं कि उन्होंने मतलब ये है कि नारी कई लोग ऐसे कहते थे कि नारी अगर जीवन में आगे तो जीवन बरबाद हो जाता है या जीवन निरर्थक हो जाता है कुछ नहीं है ये मो माया वगरा नारी प्रेम ये सब छोड़ दो और निवरती मारक अपना लो ये एक हम बोल सकते हैं निर्गुन की तरफ चले जाते थे ठीक है प्राचिन विश्व में जब पैक्तिक मुक्ति की खोज पनुष्य जीवन की सबसे बड़ी साधना मानी जाने लगी तब जुन्ड के जुन्ड विवाहित लोग सन्यास लेने लगे देखिए उन अभागिनी पत्नियों के सिर पर जीवित वैधवे का पहाट तूटने लगा जरा उन आसियों की कलपना कीजिए जो उन अभागिनीयों की आखों से बहते होंगे जिनके पती परमार्थ लाप के लिए उनका त्याग कर देते होंगे उनके लिए देखिए उधारन के रूप में मैं देख लेती हूँ यहाँ पर स्वामी नारायन का नाम लिया जाता है उन्होंने भी गरत्याग किया था पर वो बच्पन में किया था चलो ठीके दूसरा है यहाँ पर हम महात्मा बुद्ध महात्मा बुद्ध इनका नाम उलेखने लिया जाता है उन्होंने क्या किया था? परमार्थ की प्राप्ति के लिए ग्रत्याक कर दिया अपने बच्चों और पत्नी को छोड़ कर चले गए स्वामी नारण का नाम नहीं लेंगे क्योंकि उन्होंने बच्पन में ही घर चोड़ दिया था बहुत छोटे थे जबी उन्होंने घर चोड़ दिया था तो पत्नी तो नहीं थी उनकी माता पिता जरूर थे लेकिन यह महात्मा बुद्ध जी का नाम लेखने रूप से लिया जाएगा क्योंकि उन्होंने परमार्थ की प्राप्ति के लिए ग्रहत याग कर दिया था उन्होंने ये भी ने सोचा पीछे से मेरी पत्नी का क्या होगा ये शोधरा नाम था उनका और उनका क्या होगा उन्होंने अपनी बच्चों का पालन पशन कैसे किया होगा वे तो चले गए, अंदेरे में उनको सोता हुआ छोड़ कर चले गए, पर क्या हुआ? ये निवरती मारगी थे, मात्मा गुम बुद्ध कौन थे? निवरती मारगी थे, जिनको लगा कि हमारे जीवन में जो नारी है, वो हमारे परमार्त की प्राप्ति के लिए बादा बन रह है सासी और शायद सबसे बड़ा वीर है और हाईरी नारी जो इन परिस्ततियों से हार कर स्वेच चाया अपने आपको सचमुछी पुन्य की बाधा और पाप की खान मानकर पचार खाकर रह जाती थी ठीके तो समझ में आया आपको इतना तो देखी बचो आज हमने यहाँ पर नर नारी के काफी कुछ चोटे चोटे बिंदू के माध्यम से जाना है कि नर और नारी का समाविश क्या है नर के गून किस तरह से नारी में और नारी के गून किस तरह से नर में और निवरती मार्गी प्रबरती मार्गी के बारे में आपको समझ में आ गया है कि प्रबरती म भी दिया है, तो I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा, clear हुआ होगा, यह जो आदा चेप्टर यह ज्यादा नहीं किया आज हमने, अगला भाग है इसका जो हम अगले lecture में करेंगे, यानि कि next week ही आएगा, क्योंकि मंगल वार है, तो आज तो हमने इतना पढ़ लिया है, next week जो मंगल वार आएगा, सोम वार आएगा, सोम और मंगल को, यानि कि Monday और Tuesday को हमारी बिहार की class होती है, तो next week हम इसके पूरे चेप्टर को complete कर लेंगे, यानि कि हम जो आधा भाग बचा है, वो भी पूरा कर लेंगे, साथ में कोशना अंसर भी कर लेंगे, और बहुत अच करेंगे, समझ के करेंगे, इसके अंदर से फिर कहीं से भी प्रशन आता है, आप उसका उतार दे सकते हैं, तो thank you so much बच्चों, फिर मिलते हैं